Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Havells India Limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। कंपनी की ओर से six rupees per equity share का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं गाइस कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। पहले हम लोग बात करेंगे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को। नंबर करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है यहाँ पे गाइस, इस बार का अगर हम इनकम की बात करें तो कंपनी का जो इनकम है eighty sorry fifty five hundred seventeen point seven crore का इनकम है। पिछले क्वार्टर में forty four hundred sixty nine point seven crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में forty nine hundred five point nine crore का इनकम था। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस forty nine hundred eighteen point five crore का, पिछले क्वार्टर में फोर थाउजेंड सेवेंटी नाइन करोड़ का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में फोर्टी फोर हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में three hundred ninety point seven crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में फोर हंड्रेड एटी सिक्स पॉइंट सिक्स करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट फोर हंड्रेड फोर्टी सिक्स पॉइंट सेवन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में two hundred eighty seven point nine crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में थ्री हंड्रेड फिफ्टी एट करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस seven point one three rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का क्वार्टर ऑन एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है eighteen thousand eight hundred thirty eight point nine crore का और ट्वेंटी थ्री में seventeen thousand eighty eight point four crore का। इनकम में तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस कंपनी का है seventeen thousand one hundred thirty one point six crore का और ट्वेंटी थ्री में fifteen thousand six hundred forty one point three crore का। एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी का हुआ है सेवनटीन हंड्रेड सेवन पॉइंट थ्री करोड़ का और ट्वेंटी थ्री में फोर्टीन हंड्रेड फोर्टी सेवन करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि इस बार का इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट twelve hundred seventy point seven crore का और ट्वेंटी थ्री में one thousand seventy one point seven crore का, जो कि इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। ईपीएस twenty point two eight rupees का ट्वेंटी थ्री से इंक्रीज किया है। और अगर हम सेगमेंट वाइज बात करेंगे गाइस तो company switch gears, cables, lighting and fixtures, electrical, consumer durables, Lloyd consumer और अदर्स, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, दोनों बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिल रही है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है। स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें तो इनकम है फिफ्टी फाइव हंड्रेड टेन करोड़ का, पिछले क्वार्टर में forty four hundred fifty six point five crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में forty eight hundred ninety six point four crore का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस forty nine hundred eight point six crore का, पिछले क्वार्टर में four thousand sixty five point eight crore का और मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में forty four hundred five point nine crore का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों की एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट six hundred one point four crore का, पिछले क्वार्टर में थ्री हंड्रेड नाइन्टी पॉइंट सिक्स करोड़ का, मार्च ट्वेंटी थ्री क्वार्टर में फोर हंड्रेड नाइन्टी करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट फोर हंड्रेड फोर्टी eight point eight crore का, पिछले क्वार्टर में two hundred eighty seven point eight crore का, मार्च 23 क्वार्टर में 361.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS seven point one six rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइज कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया और कंपनी का रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया है। इसके शेयर की बात करें तो सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर रुपीज़ पे आज के दिन क्लोज हुआ है, one point nine one nine percent का प्रॉफिट मिला है। और इसके शेयर्स में गाइज बहुत ही कॉन्स्टेंटली ग्रोथ देखने को मिला है। वन वीक में सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का, वन मंथ में नाइन पॉइंट एट परसेंट का, थ्री मंथ में ट्वेंटी एट पॉइंट फोर परसेंट की प्रॉफिट मिल चुका है। तो गाइज कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत स्ट्रॉन्ग, इसके शेयर से बहुत तेजी से इंक्रीज कर रही है। तो अगर आप इसे फ्रेश एंट्री करने का सोच रहे हैं तो मैं कहूँ थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि देखिए कंपनी का शेयर प्राइस ऑलरेडी बहुत हाई जा चुका है। थोड़ा सा वेट कीजिए, इसको एक सपोर्ट लेने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कीजिए। और अगर आप इसमें ऑलरेडी एंट्री कर चुके हैं, आप इसको होल्ड करना चाहते हैं, आप इसको होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग पेश किया। और कल के दिन इसके शेयर्स में तेजी आ सकती है। एक्चुअली गाइस कल नहीं, एक्चुअली सेकंड मई को तेजी आ सकती है, क्योंकि कल के दिन महाराष्ट्र डे के ओकेजन पर कल मार्केट क्लोज रहेगा। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।